देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ दोस्तों हेमन्त इसराइल और फिलिस्तीन की बीच एक बार फिर से युद्ध जैसा महौल हैं यहां से जो वीडियोज और तस्वीरे निकल कर सामने आ रही हैं वो भयानक हैं इसराइलों के हमले हो रहे हैं और हर तरफ अफरा तफरी पहराल इन सब के बीच सबसे ज़्यादा चार्चा जस चीच की हो रही है वो है इसराइल का एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम यानि की आइरन डोम तर असल जब फिलिस्तीन के हमास संगठन ने इसराइल की राजधानी तल अवीब समेत कई शेहरों पर हमला किया तो इन तम रही है कि आखर ये बला है क्या जिसने सैक्रो मिसाइल डिफेंस सिस्टम इस तरह से डिजाइन किया गया है दोस्तों कि वो मोतार हमले तक से उनकी रक्षा कर सकता है इसका इंटरसेपशन रेट 90% तक है इस्राइल अब कई anti-balastic missile defense system पर भी काम कर रहा है साथी इस्राइल इस तरह की system को design कर रहा है जो tanks और ships तक की रक्षा भी करने में सक्षम हो इसे इस्राइल की सरकार रक्षा agency राफेल एडवांस डिफेंस system द्वारा डेवलप किया गया है इसे रक्षा missile battery भी कहते हैं पूरे इसराइल में इस तरह की 7 रक्षा missile battery लगी हुई है हर battery intercept missile शम्ता से less है इसे secured wireless connection के जरीए operate किया जाता है iron dome में एक radar unit, missile control unit और कई launchers शामिल है ये रक्षा प्रनाली हर मौसम में काम करने में सक्षम भी है दिन हो या फिर राद हो, दोनों में इसे कोई दिक्कत होती रही है इसका detection power इतना जबरदस्त है कि ये हवा मही missile को खत्म कर देता है जहां इसका radar 4-70 km की दूरी तक को target की पहचान कर उन पर नज़र रखता है तो वह इसके 4-5 launcher में एक बार में 20 missile निकलती है ये missile गर्मी और electric sensor वाली होती है और दूसरी missile से टकराकर उन्हें नस्ट कर देती और नस्ट सिर्फ टकराकर बलकि अगर ये टकराने से चूप जाएं तो इसमें लगे sensor एक्टिवेट हो जाते है और target missile के 10 मीटर के दायरे में आते है उसे तभा कर देते हैं iron domed mile launcher एक ट्रक के सहरे कहीं भी पहुचाया जा सकता है defense sector से जुड़ी company यानि कि रथान का कहना है कि इसकी एक unit करीब 150 वर किलोमीटर के दायरे तक की रक्षा करने में सक्षम है और अब सवाल ये है कि क्या भारत के पास ऐसा कुछ है ऐसी कोई तकनीक है और इतनी खतरनाक और काज़र चीच की आकर कीमत क्या होगी तो जानिये इसकी एक battery या कहें कि इसके fully loaded एक ट्रक की कीमत पचास मिलियन डॉलर है जिसमें लगने वाली एक interceptor तामीर मिसाइल की कीमत असी हजार डॉलर है और जिस rocket हमरे पर यवेशर करने के लिए इस्तमाल किया जाता है उसकी कीवद सिर्फ एक हजार डॉलर होती है और दुश्मन के एक rocket को उड़ाने के लिए दो तामीर मिसाइल निकलती है यानि कि अगर पैसों के लिहाज से इन सारी चीज़ों को देखा जाए तो फिर दुश्मन की एक हजार डॉलर के मिसाइल के खिलाफ एक लाग साथ हजार डॉलर खर्च होते है लेकिन सिर्भी जो जिन्दकिया और नुकसान ये मिसाइल ने बचाती है उनका आख़र पैसों के हिसाब से नहीं किया जा सकता और अब आखिर में बात करते हैं भारत की क्या हमारे पास कुछ ऐसा है क्या तो हम आपको बता दें कि हम रूस से इसी तरह के एक तक्नीक खरीद रहे हैं जिसे S-400 कहते हैं भारत इसके लिए 5 बिलियन डॉलर खर्च कर रहा है जो कि इस्राइल की तक्नीक से बड़ी महतर और महंगी कही जा सकती है वज़ा भी है उसके पीछे वज़ा है इस्राइल छोटा है और भारत का छेतरफल बड़ा है इस्राइल की तक्नीक जहां 4 से 70 किलो मीटर तक का एरिया कवर कर लेती है तो भही S-400 तीन सो से चार सो किलियो मीटर तक के एरिये पर असरदार बताई जाती है इसके अलावा S-400 रॉकिट्स मिसाइल्स और क्रूज मिसाइल्स के खिलाफ भी कार कर है आलगि यह डिफेंस के मामले में हम इसराइल के साथ भी काम कर रहे हैं और काम करते रहते हैं लेकिन इसराइल और फिलिस्तीन की लड़ाई में डूम कमाल का प्रवेशन कर रहा है आपको यह वीडियो कैसा लगा जरूर इसको लेकर कमेंट करें और इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें नमस्कार